चीन में फैल रहे कोरोना वायरस की चपेट में आने वाले भारतीयों को एयरलिफ्ट कर अलवर लाया जाएगा। यहां MIA में बने ESIC hospital में बनाए गए अस्थायी आइसोलेशन सेंटर में 14 दिनों तक इनकी जांच की जाएगी, जिससे तहत GD राजकुमार और केंद्रीय श्रम मंत्रालय के सचिव हीरालाल सावरिया की पूरी टीम के साथ अलवर पहुंचे और उन्होंने हॉस्पिटल पहुंचकर व्यवस्थाओं का जायजा लिया। अलवर प्रशासन को इस दौरान उन्होंने आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए।
कि जो लोग आ रहे हैं अभी चाइना से एयरलिफ्ट करके, वो कोई भी बीमार नहीं है। वो सभी लोग साधारण आप और हम जैसे इंसान हैं। किसी कारणवश, चाहे पढ़ने, चाहे बिजनेस के लिए या कोई काम से चाइना गए हुए थे। अब चूंकि वहाँ पे महामारी फैलनी शुरू हुई है, तो उन सभी लोगों को भारत सरकार ने निर्णय किया है कि वे एयरलिफ्ट करके Jaipur यहाँ लेके आएंगे और उन लोगों को एक क्वारंटाइन प्रोटोकॉल के तहत कुछ समय 14 दिन प्रति व्यक्ति के हिसाब से उनको अलग से रखा जाएगा समाज से, जिससे कि उनमें अगर कोई भी लक्षण है तो वो फैले नहीं, आम जो जनता है उसमें ना फैले। 14 दिन बाद यदि वो स्वस्थ पाए जाते हैं तो उनको अपने घर जाने की इजाज़त दे दी जाए।